भविश्य का दूसरा नाम है संगर्ष। रुदे में आज एक्छा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तो रुदे भविश्य की उजना बनाता है। भविश्य में एक्छा पूर्ण होगी ऐसी कलपना करता रहता है। किन्तो जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में। जीवन तो इस शन का नाम है। अधात इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव है। और हम ये जानते हुए भी इतना सा सक्ते समझ नहीं पाते। या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते। या फिर आने वाले समय के लिए हम योजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है। एक सत्य यदि हम भिदे में उतार लें कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं। हम तो केवल धैरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते हैं। स्वागत कर सकते हैं भविश्य का। तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वयम दिचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य की जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आगहात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठ कर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है नहीं वास्तव ने वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं चुनौतियां नहीं नहीं विडम बनाए नहीं अव्रोध मिलते सते एक पत पर वो अपने अगले पत का निड़ने करता सते एक पत पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना पड़ता कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखेल दे वो परवत को अपने योग्य नहीं बना पाता येवल स्वेम को परवत के योग्य बना सकता है क्या जीवन के साथ गी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग लेता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और स्टान्ती प्राप कर पाता अर्थाथ जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वैम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही तफलता और सुखता एक मात्र मार्ग नहीं स्वैम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संतान के सुख की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वैम निश्चित करने का प्रैट्न करते रहते जिस मार्क पर पिता स्वेम चला है जिस मार्क के कंकर पत्थर को स्वेम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूब को स्वेम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिता की लिसन देख, उत्तम भावना है यह किम्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूल ही जाते कौन से प्रश्ण? प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्ग बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनाथियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई प्रश्ण को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ संतानों को संतार तो अवश्य माता-पिता देते हैं कि तू हीतर की शंता हीतर की शंता तो इश्वर देते तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा तीसरा प्रश्ट क्या जीवन के संघर्ष और चुनौतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रते एक नया प्रश्ट एक नय उत्तर का द्वार नहीं खोलता तो फिर संतानों को नय नय प्रश्टनों संघर्षों और चुनौतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाप करना कहलाएगा या आनी पहुचाना अठाथ जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेष्ट है बैसे संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नई संखर्षों के साथ जूजने के लिए मनों बल वज्ञान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा स्वयम विचार कीजे जीवन का हर अक्षण निर्णे का अक्षण होता प्रतेक पत पर दूसरे पत के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनश्चय से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्तर निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई युग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांथ मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखद भविष्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांथ करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता स्वयम विचार कीजिएगा सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्चे आता है कि सत्य कहने का निश्चे होता है रिदे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते है नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्ठात जैसा हुआता वैसा केवल बोल देना समानने सी बात किन्तु कभी-कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भय लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मत दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है? क्या हमने कभी विचार किया है? जब भय रहते होए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थाज? क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता? स्वयम विचार कीजिए जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याग कर दुरगुणों को अपनाता है वस्तिता मनुष्य के जीवन में दुर्जन का जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूंडने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेएक संघर्ष के साथ उसका उस्ता पड़ता है अर्थात आत्व विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिति जीवन को देखने का दृष्टि कौन माध रह और जीवन का दृष्टि कौन तो मनुष्य के अपने वश में होता है स्वयम विचार कीजिए ज्यान प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है यह हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? मनुष्य का मन सदाही ज्यान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उथपन करता है. कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्षा हो जाती है. कभी पढ़ाय हुए पाठों पर संदेह जनता है. और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है. नहीं, क्या ऐसा नहीं होता? न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं. और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाते हैं. मन की योग्य स्थिती केवल समर्पण से निर्मित होती है. समर्पण मनुष्य के अहंकार का नाश करता है. इर्शा, महत्व कांग्षा, आदी भावनाओं को दूर कर प्रदे को शांत करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में इश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्तात्रे ने तो गाय और श्वान से भी ग्यान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ग्यान का हो या जीवन के ग्यान का या गुरु कुल में प्राप्त होने वाले ग्यान का उसकी प्राप्ति के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? सुयम विचार कीजिए